प्रदेश की मुख्यमंत्री योगी आदितनात ने सोमवार को जनपत के तरकुलानी रेगुलेटर सहित मंडल के 10 बाढ़ नियंत्रल एवं जल निकासी की परियोजनाओं का लोकार पड़ किया लोकारपित होने वाले परियोजनाओं में गोरगपुर की पांच महराज गंज की चार एवं दिवरिया की एक परियोजना शामिल है जिसकी कुल लागत 1925 दस्मलो 46 लाक रुपए हैं इस रेगुलेटर के बनने से 2838 हेक्टर कृशी भूमी भी इससे लावान वित होगी इसके अलावा सीम योगी ने गोरगपुर ग्रामीर एवं 44 विधान सभा की 17242 दस्मलो 18 लाक रुपए की लागत की 30 परियोजनाओं का लोकारपड एवं 3964 दस्मलो 9 तीन रुपए लाक की लागत की 15 परियोजनाओं का सिलन्याश किया विकासकार की सिलन्याश एवं लोकारपड की गई परियोजनाओं की कुल लागत 21,207 दस्मलो 11 लाक रुपए हैं इस अवसर पर जनसभा को संबोधित करते हुए मुखी बंतरी योगी आदितनाथ ने कहा कि तरकुलानी रेगुलेटर 47 गामों के लोगों के जीवन में नया बदलाव लेकर आया है इन गामों में खेतों को अब जल जमाओं से मुक्ती मिलेगी खिसान अब साल में दो फसल कार सकेंगे उन्होंने कहा कि 2009 से लोगों की मांग थी कि तरकुलानी रेगुलेटर बनाया जाए पचास हजार परिवारों के लिए या बहुत आवश्यक है ताकि लोगों को बाण जन्धन की हानी और बीमारियों से बचाया जा सके बुक्यमंत्री होगी आदितनात ने कहा कि इसकी छमता इतनी है कि अगर रामगर ताल के पानी को बाहर करना हो तो या अधिक्तम एक घंटे में पूरे ताल के पानी को उडिल कर फेक देगा उन्होंने कहा कि दिसंबर तक प्रदेश में पच्चास हजार अजस्व गाउं तक पेजल की विवस्था को स्विक्रिती दे कर कारे प्रारब कर दिया जाए जिससे हर घर नल की योजना को साकार किया जा सके उन्होंने कहा कि हम लोग एक एक घर तक शुद्ध पेजल उपलब्ध कराने का कारे कर रहे हैं मुक्यमंत्री योगी आधितनात ने कहा कि आज जिन परियोजनाओं को लोकारपित किया जा रहा है उसमें दस सड़क परियोजनाएं भी हैं साथ ही चौरी-चौरा छेत्र में दो ओवर ब्रिज का लोकारपर भी किया जा रहा है मुक्यमंत्री ने कहा कि गोरपुर में फटलाइजर कारखाना अक्टूबर तक तयार हो जाएगा इसके बाद प्रधान मंत्री जी के करकमलों से इस कारखाने का उदगाटन संपन होगा कारखाने से किसानों को खाद मिलेगी, नौजवानों को नौक्रिया मिलेगी, रोजगार की सुविधाय उतपन होगी उन्होंने आगे कहा कि अक्टूबर में विश इस्तरिय चिकिस्सा सुविधाओं वाले एम्स का भी प्रधान मंत्री मोदी के हाथों उदगाटन किया जाएगा गुरगपुर में विकास के नय प्रतिमानों का उलेग करते हुए, उन्होंने कहा कि जो रामगरताल कभी अपरादियों का अड़ा होता था, अब पर्यटन केद्र बन चुका है अपनी सुन्दर्ता में या मुंबई को भी फेल कर रहा है मुख्यमंत्री होगी आदितनाथ ने कोरोना से अपने प्रियोजनों को खोने वालों के प्रती समवेदना व्यक्त करते हुए कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के कुशन लित्रत्व में देश सुरक्षित इस्थिती में है उन्होंने कहा कि 33 करोड की आबादी वाले विक्सित देश अमरिका में भारत की तुलना में दोगुनी मौती हुई मुख्यमंत्री ने कहा कि जीवन के साथ जीवीका की रक्षा के लिए हमें जागरुकता के साथ आगे बढ़ना है उन्होंने कहा कि विकास के साथ साथ अपराधियों एवा माफियों पर कड़ी कारवाई भी की जा रही है जिसे कानून विवस्था और बहतर हो इस अफसर पर सदर सांसद रवे किशन शुकल केंद्रिया जलशक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शिखावत प्रदेश के जलशक्ती मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंग ने लोगों को संबोधित गया कारिक्रम में राज सभा सदस्य जप्रकाश निशाद विधायक विपिन सिंग वस संगीता यादव पूरु मंत्री राजेश त्रपाटी अपर मुख्य सचीव सिचाई टी वेंके टेश मुख्य अभियंता सिचाई अशोक सिंग मंदला युक्तर रवी कुमार एंजी अधिने हमारी तो फोर्ड़ों मजबूत है हाँ अधिया प्रदाम सिंग्य मां सरकार अक्तर प्रदेश कंदर आई चली गई अपना बेता वदर कि निगहां इसके ने करने के लिए लाइक को रख पूरे के लाँ अलहो नाग्याँ आख प्रदाम सिंग्याइश नाग्याइ अर्य अनाई एनाई हो तेदानी अमन यहां सांसा था जैसी भी चलत रहे है तो वहूं भी सणवर्डे खाड़ा कि कंशे खन दिया कंशे उठे लाई लेकिन गवर कर यहाँ जा अरे लौटतर हलं और यह पांसो एक रुपिया हमारे जन्मल कवडिया से लोग प्रिये गराम प्रधान आधरी बाभुजी स्री राम चंदर सिंग जी के सुपत्र और हमारे भाजी भाई ये केमन बड़ी प्रेम सब भाजी भाई कही था ऐसे मारे बड़े भाई सिगी सद्रुगं सिंगी सुपिस भाजी भाईयों के लाइप पर आंसोय पर देखर के बड़े भाई ने समान किया है लेकाई सब के लिए गयाती गवरा का और हर्ष का विशे है कि हमारे प्रदेश के मुखिया हमारे ये शस्वी माननिय मुख्य मंत्री जी एक और राप्ती नदी के किनारे बसा होने के कारण यहां बाढ़ की सम्भावनाई है वारे मंत्री के गड़ो सहीद वारे के लिए ये शस्वी माननिय मुख्य मंत्री जी का मंच पर आगमेन हो रहा है आपके सम्माल में अपने स्वावों में खड़ी होकर आपका अभिवागत करेंगे जो डार तालियों के मंत्री तो डार तालियों के स्वागर अभिनेश्य मुख्य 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 मु नहीन इस मंच के माध्यम से स्वागत करती हूं मालेनिय मुख्य मंत्री जी हॡ़ा प्रदेश श्री विपिन सिंग जी श्री पते बहादूर सिंग जी वारेट विधाया क्यांपियर गज आपका स्वागत है श्री की विजेंद्र पांडियां जी जिलादिकारी गोरकुर अमसादुकारी हो यहां मंगल दीपम नमा में हम मंगल दीपम नमा में हम अलेस्पानों से ही जोड़ार कालियों के माध्याद से अभिवादर करेंगे अपने प्रदेश के यह सिस्वी माने लिए मुख्यमंत्र जी का अधियांतर के साथ निविदन करूगी माने लिए विधायर श्री विपिर सिंग जी से गोरपुर ग्राविर श्रुजमंत्र जीकार आप सभी के तरफ से स्वागत करते हैं साथियों आजादी के बाद से तमाम बार बिदान सबादों सबाद के चुना हुआ लेकिन चुनाओं में तमाम आसोसन दिये जाते थे तो फुलानी रेगुलेटर हम बनवाते के हम बनवाते के लेकिन पुछ महरादी जो लुक्तर प्रणेश की बागलोर समारे और आपका बेटा भी धायक हुआ मेरे भागि में लिखाता पुछ महरादी के द्वारा इसको प्रेशा दिनार 84 करोड 86 लाद रुपे से साधियों आपका पंपिंग इस्टेशन बनके तयार हुआ इसी के साथ गोरख पुर्म रहकी बाड़ी फरुद्रा का पुछ महरास सरकार का पुछ महरास सक् runtime के लाधी का अंटिकवार करने का शमारी तमच्छ माराम करते हुए कि समय कमें महराजी को और आगे भी जाना है बहुत सारे काम है दू मिनट में बात हमार सुन लिया देखा भीया हो अभी आप लोगों ने पर्दे पे देखा क्या हुआ हम लोग वहां क्या कर रहे थे यह रेगुलेटर बाप पचासी करोर रुप्या गा आज आप लोग आशिर्वाद देने धन्यवाद देने महाराज जी को आए हो काने मालूम भाद पीजब महाराज जी यह आवाज तर्कुलानी के रेगुलेटर का आवाज जब इस संसद में गूजत रहे महाराज जी सड़क से लेके संसद तक आख आंदोलन किये थे क्यों आंदोलन किये थे मालूम है कई साल से याद करो अगर जो लड़का लोग है जो कही बार वोटर है अपने माई बावू से जाके पुछिया है कि महाराज जी कैसे आंदोलन किये थे यह रेगुलेटर के लिए इस वक्त महाराज जी मंच पगटे हैं सबसे ज़्यादा भावूख है महाराज जी बोलते नहीं लेकिन उनकी भावनाएं बहुत भावूख है जितनी आप लोग है कहें कि जब खेतियर मजदूर किसान यहां से जाता था मंदिर में और महाराज जी के कादरल के महाराज जी खेती कैसे होई हमारे बालबच्चक ऐसे जी जीहन पानी में कुलो खेत बूढ गईबा था हे 5,000 परिवार 50,000 किसान हर बार में यह खोड़ाबार में पानी में खेत बूढ जाता था मकां बूढ जात रहे लोगए कि इनके बालबच्चकर तब्याद खराग हो गए इंसाव सो गया जाने के लिए रास्ता नहीं कहेंगी पूरा इलाका पानी से डुवा हुआ था याद है सपागी सरकार में पस्पागी सरकार में याद है सपागे जो सरदार है उन्हों कहते थे अरे राम किकना बिल्कू बनाए लोगों ने अराज जी एक करोड रुपया उसका बजट पारे था लितर गुलानी रेगुलेटर का सपागी सरकार के मुख्यमंत्री बोलते थे एक करोड रुपया पास हो गया अब रेगुलेटर बन जाएगा एक लाग की आबादी बार से मुक्त हो जाएगी इतना छूट पचासी करोड रुपया लगा है यहाँ यह लोग लूटे हैं भोका दिये हैं हमेरे साथ उत्तर प्रदेश को गोरखपुर को खोराबार की माटी को जाग विरादरी के नाम पे सिरिफ इलोगों ने आप बराद किया 947 से लेके 2017 का गोरखपुर याद करो 1047 से लेके 2017 का उत्र पदेश याद करो 9149 से लेके 2014 का मेरा भारत याद करो तरह यकीरश्ड़ जोटेश्वीप्रदार Sonia मुंतिरी अरेद मोदी जी आया और मिरा भारत बदलने लगा अएग बदलने लगा मेरा गरीब बदलने लगा, मेरा गुर्बा बदलने लगा, हर विरादरी बदलने लगी, क्या किये ये सब लूके, अपना पेट भरे अपनी महल बनाए, भारती जंगा पार्टी ऐसा नहीं करती है, भारती जंगा पार्टी राष्ट की पार्टी है, भारती जंगा पार्टी गईली मोटी पार्टी है आज देखा खोराबार में रिगुलेटर लग गई थाइस साल में मात्र भाइल रिकाम जो 2018 में शुरू भाइल रहे और इस अंगीनस सौगात अभी पर्दा खुलेगा और कितने करोरों का सौगात आएगा इसके बाद हम सजन्वा जाएंगे उतने करोर का एक सो चौशक करोर का पुझी माहराज जी ने दिशा दशा भदल दी नया भारत नया उत्तर प्रदेश नया कोरक पुर माहराज जी का जिदा होगे कि क्या ओवेसी को क्या जवाद दोगे क्या बोलोगे का बोलोगे बोला भारत माता की ना भी सी आवाज आए कि चाहिए प्रदान मंत्री भी सुन रहा है आप लोको अभी से आखरी तक भारत माता की बान्देष जै ऺुआ आप लोगे के बहुत भागिसाली हैं आप लोगो जिन्होंने उत्वदेश को अधेरे से उजाले में प्रवेश कर रहा है जिन्होंने उत्वदेश की सड़कों को चमचमाती हुई सड़के जिसमें आपके पीट का पानी नहीं हिलता है जिन्होंने पूरे उत्वदेश में बनाया है जिन्होंने पूरे उत्वनेश को बाड से बचाया है जिन्होंने कानून का राज अस्तापित किया है जिन्होंने किवल पांच जिले का नहीं बलकि 75 जिले का भिकास कराया है ऐसे आदर्णी मुख्यमंत्री जी का हम सब लोग अभिनंदर करते हैं राजस्तान की बीर भूमी से हमारे सब के बीच में आदर्णी भारत सरकार के जलसक्ती मंत्री आदर्णी गजेंदर सिंग से कावजी हम लोग उनके बीच में हैं जोरदार तालियों के साथ आप उनका भी स्वागत और रविरंदर करिए मेरे गोरपुर के वीर सपूतो आदर्णी गजेंदर सिंग भाई साभ ने कहा है उत्तर प्रदेश चितना पैसा मागेगा उत्तर पैसा देने के लिए मैं तयार हूँ एक बार इसके लिए भी जोरदार तालिया आदर्णी गजेंदर जी भाई साभ के लिए आज का बहुत सुखत चड़ है रभी किशन जी खड़े थे वैसे तो रभी किशन जी कलाकार है सांसद भी है सरवबन संपन है हसते हैं, मुस्कराते हैं बाबा को याद करते हैं सब दिर्शी से रखते हैं लेकिन मेरी पोल खोलेंगे मैं नहीं मानता था लेकिन ऐसे सांसद भी हमको आपको मिले हैं यह भी हमारे लिए बहुत अच्छी बात है मित्रो ऐसे आज़री रभी किशन जी हमारे लोग के प्रियों सांसद वीपिन भहिया को मैं देखता हूं उनकी मुस्कराहट उनकी गंभीरता उनकी हसी जब मैंने कहा कि आदरी मुक्यमंत्री जी आना चाहते हैं और तरकुलानी रेगलेटर का सुभारम करना चाहते हैं उद्धाटन करना चाहते हैं लोकारपड करना चाहते हैं हसते और मुस्कराते हुए टेली फोन पर कैसे घदगद हो गए इन्होंने कहा तलक पाउने बिचा करके स्वागत करूगा ऐसे विधायक का भी हम सब लोग स्वागत करते हैं विक्रों हमारे देशोभागी का विश्य है हमारे युवा सांसर राजसवा के सांसर आदनी जेप्रकास इशाब जी मंचपर है हमारी बहन आदनिया संगीत आयादाव जी मंचपर विरादमान है हमारे भाई पूर्विधायक राजेश के पाथी जी मंचपर है हमारे चेंद्री अद्धैच आदनी धरमेंदर सिंग जी हमारे महानगर के अद्धैच आदनी राजेश जी हमारे ACS उतरप्रदेश स्री टी बिंकटेश जी और हमारे E.N.C. असोग जी मंच पर उपस्टिस तभी अरिश्टजन और यहाँ पर उपस्टिस हमारी मातार बेह मैं आप सब के सिचड़ों में सीज चुका करके आपका अविनंदन करता हूँ आप सब का सागत करता हूँ आप सब को बारंबार प्रणाम करता हूँ मैं बहुत सौभागे साली हूँ मैं कभी कभी सोचता हूँ 24 जनुनियों 1950 को उतलर प्रदेश मना था लबसे लेकर के अभी तक की यात्रा तो मैंने केवल किताबों में देखी मेरा सौभागे है कि मैं आदरी मुक्यमंतरी योगी आदितनाजी के कैमिनेट का एक सिपाही हूँ यह मैं अतना भाग की मांता हूँ मेरे भाई और बेहनों जब मैं कभी कभी सोचता हूँ तो मेरे मन को लगता है यादरी मुख्यमंत्री जी कैसे काम करते हैं 24 खंटे कैसे सोचते हैं कैसे परियोजनाओं को पूर्ण कराते हैं जो बाड से पूरा उत्तप्रदेश तवा होता था आज पूरा उत्तप्रदेश बाड की दृसे से उसको सुरचित करने का काम अगर किसी के मारदर्सनों नितित्त में हुआ है आसिरवाज से हुआ है लादरी मुख्यमंत्री होगी आदिक तनाची के कारण से हो पाया है मेरे भाई और बहनों आज हम लोग तरकुरानी डिक्रेटर के यहां पर उद्गातन के उसर पर बैठे हुए हैं कभी कभी मैं इसके पहले आया था जबे तालनुमा एरिया में देखता था और सोस्ता था अपने मन में पिछली बार जब बाढ़ाई थी मैं हेलिकॉप्टर से देखने के लिए आया था आदरी मुख्यमंत्री जी ने भेदा जाओ और देख कर क्या हो कहाँ कहां पर समय्स्या है उसका समधान करो अज़म मैं आकर के देखा तो सारी घर सारा एरिया पानी पानी दिखता था सब कुछ जल मंगन सा हो गया था सारी फफले डूब गई थी जारोतर पानी ही पानी दिखता था आदरी मुक्यमंत्री जी ने बताया इस जिंता मत करो रेगलेटर धल्दी बनेगा जलनी कासी होगी एजिया को पूरा लाफ पहुचेगा खेती भी बचेगी लोग भी बचेगे उस सिरी दिन आज आ गया है कि नहां पर रेगलेटर का लोकारपड हो रहा है आदरी मुक्यमंत्री जी अच्छे से विस्तार से पूरी चीजों के बारे में प्रकास चालेंगे मैं तो उनका विलंदन और स्वागत करता हूँ स्वागत करता हूँ आदरी गजेंदर सिंधी भाई साफ का मैंने वेदन करता चाहता हूँ 246 परियोजना बाड की पूरी मैं उन से भी कहना चाहता हूँ आजादी से लेकर कि आज तक बाड का पैसा मार्च और अपरेल में अपरेल और मई में मिलता था उसका टिंडर होता था टिंडर के बाद काम जून में सुरू होता था तब तक बाड हाजाती थी लोग कहते थे काम हो गया पैसा पानी में बह उत्रप्रदेस की सभी बाड़ की परियों जनाए बाड़ आने से पहले मांसून आने से पहले हम लोग उने पूरा किया है मेरा उत्रप्रदेस उत्रप्रदेस की जनहानी भनहानी पसुहानी किसी प्रकार की कोई हानी ना होने पाए या अधरी मुक्रवंत्री जी का है, उनकी प्रेणा है, नानि मुक्रमंत्री जी ने कहा था, 2015 और 16 में 15,41,773 हेक्टेर जमीन बाड़ से प्रभावित हुई थी, आप ध्यान से सुने लेना मेरी बाद को 15,41,773 हेक्टेर जमीन 2015 और 16 में प्रभावित हुई थी, आदरी मुक्रमंत्री योगिया अधितनाची करियों जुनाओं को पूरा किया और आपको जान करके खुशी होगी कि फंद्रा लाक से घट करके उन्ने इस और बीस में और घट करके बारा हजार पचीश हे रह गया इस पतित पावनीक पवित्र धर्दी को प्रणाम करता हूं और अभी जब मैं यहाँ आ रहा था तो शद्रे मुक्यमंत्री जी ने मुझे आलादी की लड़ाई के समय इस धर्दी के योगदान यहाँ वे अमर शईद बंदू सिंधी के बारे में बताया मेरी इस धर्दी और इस धर्दी पे जल्मे वे आप सब लोगों को के प्रतिश्च्च्च्था कई कई गुना बढ़ी है मैं आप सब का भी अभिनेंदर करता हूँ तरकुलाने एड्रेंगुलेटर पर बने इस नए जल निकासी के स्ट्रक्चर के उद्गाटर के अवसर पर मंच पर आसीन उत्तर पुदेश की दशा और दिशा बदलने के लिए उन समर्पन शक्ति और सामर्थी के साथ में जुटे शदे मुख्य मंत्री आदने योगी आदितिनाची मंच पर आसीन उत्तर पुदेश की उद्गावान जल शक्ति मंत्री जिनकी मैनत से पुरुशार्थ से पूरे उत्तर पुदेश में जल, संचे, सर्रक्षन, बाड़ राहत, पेजल, सिचाई इन सभी पक्षों में जम कर काम तेज गजी के साथ में हो रहा है और देश में मारची जब मानिये प्रणाशन की जी ने जल जैसे महत्वपुर्ण विशे को एकिक्रत करके एक मंत्राले बनाया 2019 से पहले जल का मंत्राले अनेक अनेक विभागों में, अनेक मंत्रालें में बटा हुआ था जल शक्ती मंत्राले का घटन किया, मुझे आशिवाद दिया, जल शक्ती मंत्री विदाते काम करने का उसर दिया मैं गर्व के साथ में ये कह सकता हूँ कि देश में उसके बाद पहला प्रदेश उक्तर प्रदेश था, जिसने एक ही करत जल शक्ती मंत्राले बनाया और उसका परिणाम आप सब लोग देख रहे हैं, ऐसे डक्टर महिंद सिंग जी, मंच करासी, मैं सूस्ता था कि ये रवी किशन जी के आवाज आप लोगों के लिए इवन संसद में इतनी जोर से गुंचती है आज मुझे लगा कि अपने क्षेत्र में भी उतनी उर्जा के साथ में बात करते हैं मेरे अभिन्र मित्र आपके यशर्ष्वी सांसा च्री डवी किशन जी, राज्य सभा के सांसा आदनिय चैप्रकाश जी, शेत्री अध्यक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष में राजिश गुप्त जी उत्रपदेश शाशन में आतरिक्त मुक्य सचिव आरणिय टीव एंकटेश जी मंच पर आसीन भार्तिय जन्ता पाल्टी के अन्ने लेता जनप्रतिनिदिगंद सरकारी अधकारिगंद और इस पतित पावने पावित्र धर्दी गुरक्ष नातिजी की धर्दी के सारे मेरे भाईयों बेनों युवा साथियों पत्रकर भित्रों मैं अपने आपको गुर्वन वित्पैसिस कर रहा हुआ है कि मुझे एक ऐसी धर्दी पर आने का उसम मिला जिसने देश को आजाद कराने के लिए जो आल्यादी की लड़ाई अट्टारों सो सता में अग्रेजां से लिकी किताबों में कही जाती है उससे पहले से इस देश के आजादी के संगर्ष के लिए अपने बलिदान की परंपरा प्रहन बकी और आज मुझे जब मैं यहां इस तर्कुलानी के एड रेगुलेटर पर खड़ा था और जब मैंने देखा कि किस तरह स मैं काँगा है कि एक नई खोज करते हुए उन्होंने प्रारम किये मुझे अत्यंत प्रसनता हुई यहां आकर के मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इस परियुजना को देख करके अब मुझे बरुसा जागा है कि देश में ऐसा एक भी प्रदेश आने वाले समय में नही करवाया है आने वाले समय में हदार और रोप जो इस चेतर में निवास करते थे उनके जीवन में निश्चित रूप से परिवरतन आएग अने नन्यवादर मौती जिए इव Panda मने है जादान मानिवी के जिवन में परिवरतन आने के लिए गाह'ंगरी कि सन पीरी चोसेद जो पिछले पांच साल में जो सुमिधाई मिली थी गैस का चुला मिला, गरीब को घर मिला, गरीब को शोचारे मिला घर घर में बिजली पहुंची, हर घर में बैंक का खाता पहुंचा कुरोना के समय में उस खाते में पैसा पहुंचा किसान को खमान निदी पहुंची मैंने प्रदानमंती जी ने 2019 में जब आपने दोबर आश्रवाद दिया उसके बात तैय किया कि देश के हर घर में पीने का पानी पहुंच रहा ज़िए 2019 में 15 अगर्स को सतंता जिवस के दिन कि प्रासीन पर कड़े होकर कि उन्होंने कहा कि पिछले पांच वाद पिछले सतर साल में देश की सरकारों ने काम किया प्रदेशों की सरकारों ने काम किया स्थानिय सरकारों ने काम किया लेकिन केवल देश में 19 करोड गर में से निट है, प्रती दिन पानी लेने के लिए अपने घर से बाहर जाना पड़ता हूँ, मैं तो प्रस्षी मी राजस्तान जाता हूँ, मैं जब अभी महाराची के साथ में आ रहा था, अब हलिकॉप्टर में चारों तरफ पानी देख रहा था, और खिड़की से मेरी नजर मारा जी ने आस्ते वे का आपके हम पानी है नहीं थोड़ा यहां से उठा करके ले जाए हमारे लोगों की भी समस्या का समाधार हो जाए मैं उस चिंटर से आता हूँ जहां पीने का पानी भी नहीं उपला दो माताओं बैनों को उपने सिर्फ और घड़ा रख करके मीलों मीलों दूर तक पीने का पानी लेने के लिए जाना पड़ बारा साल के ओर में चोटी बच्ची जब पीने का पानी लेने की यात्रा अपनी मां के साथ कौतुछ वश्प्रारंब करती है तब से ले करके जब सत्र साल के उमर तक उसकी कमर नहीं जुग जाती लगातार गित प्रतिते उसको पानी लाने का परिश्व करना पड़ता था माताओं बैनों को इस जाविशाप से मुक्ति मिलने चाहिए उन्हें इस वक्षे सुरक्षी थी पेजल अपने गर में अपने परिवार के बच्चों के लिए अपने परिवार के सदस्यों के लिए मिलना चाहिए देश भर में तीन लाख असी अजार करोड रुपे के बायकी लागत से परियोज नहीं प्रार्म होई और जब मैं कर बंदेल खड़ी की धर्थी पर था महोबा गया पांदा गया चित्र कूट गया मैंने वहां देखा कि जहां पानी के लिए लोग वर्षों से तरस्ते थे मुझे स्वनेने महाराची के साथ में जब उस इलानियास के अफसर पर वहां गया था तब बाशन देते वे वहां के सांसन ने कहा था कि बंदेल खड़ी में कावत है महाराची कि खसम मर जाए है पर गबरी ने भूटे कितना दर्द है उस महिला के कितना दर्द उस सहाव का उसने कितनी एहमेत है पानी के उसके जीवन में और आज उस बंदेल खड़ में हर घर तक पानी पहुचाने के संकल्प के साथ में काम हो रहाए देश पर में परिदेश से बतला है जासथा साथ साथ में केवल तीन करोड तेईस लाग घर जैसा मैंने कहा पानी पहुचा था जारा की इसाहँदा के उतर वे पिछले डेढ़ साथ में हमने 4 लाट के साथे चार कडोड नये घरों का क्मानी एं प्रजान मंतृ जी के नेतरत मेफ पानी पॉँचानी में कामowych इती है उत्र प्रदेश में भी तेजगेटी से काम प्रारufen हो ला है बुंदेश खनद्धेटए में काम चल रहे विंद्धेटर में काम चल रहे सोन बजर उस चेदए में काम चल रहे और मैंने परसो मानिय मुक्यम eliminates की साथ में समघ Explore किएर पुत्र पुदेश के सित्यान में जो है 97,000 जाउजन गाउं उननी सित्यान हैं पुक्ती हैं हैं जो फरीयूれない अभी पन रही है, डी-प्यार बनी है पीने का सच्छे बानी पहुंचाने में कामयावे परियोजनाई जिसमें रेगिलेटर काम हाउस दस सड़कों का लगारपन किया जा रहा है दो देर परिगामे से तूँ छे मित्याले और कई सड़कों का देपार कारिज एक बार जोड़ार कालिया इस सुखर और गौरवशाल इक्षान के लिए बहुत-बहुत आभार और धन्यवार और उचाईया प्राप कोई है जिन्होंने आप मिनित बार उत्तर प्रदेश की आप लेगुलेटर क्यास के इस लुकारपन कारिक्रम के साथ ही बोरगपूर समें बार से जुड़ी भी पूरवी उत्तर प्रदेश की दोसो पारप प्रूर उत्ते की भागत से लिभिन्न परियोशनाओं के लुकारपन कारिक्रम में आजने हम परपस्तित केंडरिय जलसक्ति मंत्री मान्य सी गजेन्र सिंग सेखावाच जी उत्तर प्रदेश सरकार में मेरे सहयोगी मंत्री जलसक्ति मंत्री डॉक्टर माहन्र सिंग जी भोक्प्रिय सांसर सी रविकिसान शुकला जी राज्य सभा के मान्य सांसर सी जय प्रकास निसाद जी मान्य विधायक सी विपिन सिंग जी मान्य विधायक सिमती संगिता यालो जी भारती जंदापार्टी के छेत्री अंध्यक्स डॉक्टर रवेन्र सिंग जी महानगर अध्यक्स से राजेश खुपता जी इंटर कॉलेज के प्रणाचार ये डॉक्टर मुर्दी धर्विस्त जी प्रदेश सरकार के पूर मंत्री और पूर विधायक से राजेश खुपता जी बरिष्ट निता से लाजी सिंग जी, होशला सिंग जी, छोटे राल पाश्वान जी, जिड़ा से कारी बैंग के अध्याट से विजय परताब सिंग जी उपस्तित सही प्रसासनिक और सिचाई विभाग के अधिकारी गण मैं सबसे पहले आप सबको धर्दै से बढ़ाई देता हूँ, अपनी सुपकामनाई देता हूँ कि आज आप सबको सरकुलानी रेगुलेटर का ये वो पहार प्राप्त हो राग है याद करिए 2009 में जब यह चेतर गोरकपुर संस्थिय चेतर के अंदर आया था यहाँ पर एक ही मांग थी जिस भी मार्कसी में चलता था लोग कहते हैं तरकुलानी में रेगुलेटर बन जाए कॉम्पिंग स्टेशन के स्थापना हो जाए तो मैं उस समय सोचता था कि आखिर इसका महित तो क्या है लेकि जब पहली ही पाड़ में मैंने देखा कि पूरा पुरा बार ब्रिकास कंड जन्दमामित हो गया है तो मुझे लगा कि पचास हजार परिवारों के लिए यह दो रधा की आवादी के लिए इसका बनना बहुत आउस्चक है और तब से हमने प्रियास प्रारंग किया कि प्रकुमानी रिप्लेटर का निर्माण समय पर हो लोग पाड से बस सकें विमारी से बस सकें जन्धन की मानी रूठ सकें और मैं आज भनेवाद दूँगा कि जब हम इसका लोकारपन कर रहे हैं इस समय के इंद्रिय जलसक्ति मंत्री मानी सेखावत जी भी प्रदेश के जब सक्ति मंत्री डॉक्टर महेंदर सिंग जी भी यहां के लोग प्रिय सांसा सी रविकिसंग जी भी यहां के लोग प्रिय विधायक से विपिन सिंग जी भी चोरी चोरा की लोगक्रिय विधायक शेमधी संगीता यादव जी भी राज्ज सवा की सांसा सी टेपरकास निसाद जी भी इस लंच पर यहां पर बस्तित है और आप सब को इस परियोजना को समर्भित करते मजे बहुत प्रसंता के नहुते हो रही आप सब को में बहाँ बहाई देता हूँ अपने सब कामें देता हूँ अगे तर्पुलानी देख लेकर आज से काम करना प्राराम कर देगा और उसकी छंपा कितनी है बदोर है जगार रामगण ताल के पानी को कहा जाएगा कि बहार करना है तो मुस्किल से एक घंटे में प्रेरामगण ताल के पानी को उड़ेल करके फेंग देगा ये होता है कारे गेंगर और प्रदेश में डवन इंजन की सरकार होती है तो कई गुनार स्पीड के साथ वक्कारे भी करती है और जन्ता की जीवन में खुसाली भी लाने का काम करती है भाईो बेनो पिछला नगभग फेड़ साल पुरे देश और बुनिया के ने पहुत खराब रहा करोना हमारी से न जाने कितने लोग दुनिया के अंदर देश के अंदर दिवारी की चपेट में आ गए पुरे दुनिया के सामने एक फैका माहुड है लेकिन करोना से बस्ते भे करोना के दुरान भी एक एक बैक्तिके स्वास्ते की चित्ता करनी है आदरी प्धान मंत्री जेने जो मंत्र दे इसके अंदरो लेकिन विकास के काल्यों में भी आँच नहीं आने देनी है नौजमानों के रोजकार और मौकरी में भी आँच नहीं आने देनी है इस विश्वास के साथ जीमन और जीमका को बचाने का जो विहां चला आज करोना भी उत्तर भृदेश के अंदर लगभक समात्ती की ओर है और इसी में योजनाओं की परियोजनाओं की विकास कारियों को रोकार करते वे इसका नाद भी आपको प्राफ्त हो यही अग्यां सरकार के बारा प्रारम की आगया है तेरी सम्भेगना है उन सभी परिवारों के परिदी जिन होने करोना के दोरां करोना से या किसे अद्में बिमारी से अपने पिसीश मजन को खोया है लेकिन यह महामारी है हम सब को इस महामारी की तरास्ती को समझना होगा याद करिए भारत के अंतर दुक्रमान अंत्री मोधी जी के नित्रुक्तों में दुनिया के अंतर 135 क्रोड की आबादी का देश भारत तब भी हड़ते वे जूसते वे अपने नाट्रिकों को बचाते वे शुरक्सित इस्पिती में है अमेरिका भारत से यानि चौथा चौथा ही हिस्सा के आबादी अमेरिका के अंतर रहती है तो 33 करोड की आबादी अमेरिका की है और अमेरिका के अंदर भारत से दुबनी मौते हो गई यानि अमेरिका जबकि भारत की आवादी अमेरिका से चार मुनी ज़्यादा है ज़्यादा पिक्सित है लेकिन अमेरिका के अंदर ज़्यादा मौते हो गई अमेरिका का Health Infrastructure भारत से अच्छा लेकिन वहां से अच्छा कारे भारत के अंदर पुधान मुंप्री मोधी जी के रित्रतों में जो हुआ उसने यहां के नागरिकों के जीवन को भी बचाया है और जीविका को भी बचाने का कारिक किया और इसलिए हमें इसी दिसा में एक नया प्रियास आगे बढ़ाना होगा हमें करवना के प्रदी जागरोग होना होगा उसके प्रदी बचाओं की स्तारे उपाए करने होगे लेकिन जीवन और जीविका को भचाने के साथ ही हमें यहां भी सुनिस्थित करना होगा कि हमें एक प्राप प्रिमारी से बचाना होगा लेकिन दूसरी तरह जीविका की भी चिंता करनी होगी और भाईों बेनों ये जितनी पाड की प्रियोजनाओं का आप देख रहे होगे बोड लगे वे हैं ये पाड से बचाओ का भी है आप देख रहे हैं लेकिन राजस्तान में भी पारिस पड़ी नहीं है उन्हों ने आखे पानी को देखा जेगर जेगर पानी लगा वा तो मैंने उनको यही बात कही मैंने का गजें जी अगर ये पानी आप अपने यहां देखे चले जाते तो यहां के लोगों को जल जमाओं से मुक्ति मिल जाती और राजस्तान के लोगों को पानी मिल जाता और मुझे रखता है जिस दूर दरसिता के कारण जल सकती मंतरी का गठन बनान मंतरी मोधी जी दे किया है वह जरूर सफ़द होगा वह जरूर एक दिन कारे रूप लेगा कारे रूप लेतावा दिखाई दे रहा है लेकिन बाड़ की और जल जमाव की समस्या का समाधहान भी होगा बेजन की समस्या का भी समाधहान होगा पर वही हम तो हर प्र कारगी बीमावियों से भी लोगों को बचाने में सपन होंगे वायोगे नो एक तर्गुरानी रेग्रिटर केवल एक कॉंपिंग स्टेशन नहीं है इस पूरे गौरावार बिकास खंड को खेती बाड़ी को बचाने के साथ ही इस पूरे बिकास खंड के अंदर इस पूरे बिकास खंड के अंदर इनसे फ्राइटीस की बिमारी मस्तिस कज़वर से जो मौद्या होती थी उस बिमारी से बचाव का भी एक मर्ध्यम यह बनेगा क्योंकि ज़द प्रामज़ होता था महिनों तक कई दिनों तक यहां पर पानी बना रहता था लोगों की आजिरी का प्रभावित होती थी बिमारियां होती थी मनुष्य को भी बच्चों को भी चांदरा को भी खेती नस्तों अजाती थी लेकिन आने वाले जब यह पंपिक स्टेशन अफ़कारे करना प्रारम कर दिया है अब खेती बाड़ी मी बचे थी लेकिन एक घर तक सुथ बेजन अफ़कारे करने का कारे भी अम्रों काने बाड़े समय में करने जा रहे है बंदेर्टन और बिंदचेतन में कारे प्रारम हो चुका है हर भर नल की उजना हमारा प्रियास है विसंपर तक प्रदेश के अंदर पचास हजार आजस्सों गाओं तक पेजन की विवस्ता की स्वीक्रते दे करके कारे प्रारम कर दिया जाए जिससे हर घर नल की योजना के मात्यम से हर घर के हर एक भी को सुट बेजर की उप्टता के मात्यम से तमाम प्रकार की बीमारियों से इसे मुक्ती दुना सके ये तो मस्तिस्क ज़र है इसका दो ही कारण था वाई यो मस्तिस्क ज़र के पीछे का कारण ही था और वह था एक वहाँ पर किसी भी प्रकार से मस्तिस्क ज्वर के कारण जो बिमारियां होती थी उस बिमारी का कारण ही भा एक गंदगी और दूसरा असुत जब लेकिन आने वाले समय में किसी भी प्रकार की कोई बिमारी न रहने पाए इस समस्या का समाधान करने के लिए आज जल जीवन लिसन के अंतरकत हर भर नगी योजना के रियानित करने का प्रियास हो रहा है और हमारा प्रियास है कि किसंबर तक पचास हजार राजस्ट गाउं तक इस बेजल की योजना को हम आगे बढ़ा सकेंगे इस विस्टास के साथ हमको किस कारेक्टर हम पागे बढ़ा रहे हैं आज जिन परियोजना का लोकार को यहां पर क्या जा रहा है तरकुमानी का रेखलेटर 85 करोड उपे की मादत से आज बन करके तयार हुआ है यहां तो इस शेटर को समर्पिम क्या ही दा रहा है लेकिन साथ-साथ चाहे बहा08 दस परियोजनाय यहां की सडकों की है और साथ-साथ चोरी-चोरा शेटर के दो उपरिकामिर शेटर के लोकार करनका कारेक्रम यहां पर संक्षन हो रहा है मैं चोरी-चोरा छेत्र के सभी नागरिकों को इसके लिए माहा की विधायक समय माहा के नागरिकों को हिरते से बदाई देता हूँ, अपनी सुब कामने लेता हूँ भायो बेनो, साथ-साथ इस छेत्र में विध्यालेयों के निवनार का भी कारिक भूखिया गया है आद दिसकावी यहां पर लोकारमन का कारिक्क्रम संपन्त हो रहा है यह लोकारमन का कारिक्रम के वख अशायिप अमातर नहीं है हर एक ब्रीक्टि के जीवन में कुसाली लाने का मात्या मैं याँद करिए 200uuD में जब हम दोगों ने प्रांध मंत्री जी ले करकमनों से गोरकपूर में एन्स का सदान्यास करवाया था तो मैंने एन्स का सदान्यास इसलिए इस फोराबार वाली रोड़ पर ही करवाया था क्योंकि उस Basilाइटिस समसे ज़्यादा प्रोहवित कोई विकास गंड था तो गोरगपुर में खोड़ादार की कास्कंट था भाई योगे नो आज एमस बनकर की तयार है और हमारा प्रियास है कि अब्टूबर तर पूरी तरह तयार करके अब्टूबर में प्रहान मंत्री जी के करकम्रों से हम एमस कामी उद्धाटन करवाएं के और एमस गोरगपुर में विश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश् का शेकर कोड़कुर के बन्यों मोगता को गया फंस नुक्भी को रखने के किसानों को खाद मिलेगी नौजानों को माफिर्या मिलेगी इस आम नौजमानों को उसके मातन से रोजकार की सुधाय प्लत होंगी रामगर्तार इसी बोरामार विकार स्खंट से ठड़ावा है जिनों ने गरीबों की संपत्ति को रूटा है आज सरकार उसको पने कब्से में ले रही है और फ्र उनको गरीबों में बांटने का काम भी कर रही है आज सरकार का वोर्णों जब कैसे चलता, आप रेक रहा होगे बड़े-बड़े माफ्याओ के उपर ये माफ्या कभी ब्याकानियों के पर अपना घुंटों से उसूली करवाते थे अज सरकार का बोलो जब जब उनकी चाती पर चड़ रहा है और उनकी अवैर कमाई को रौदने का कारे हो रहा है क्या आपको अच्छा लखता है क्यों समर्दन करते है माफिया के कराब कारवाई ठीक है जबी लोग वो पसंद है ना माफियाओं को समर्दन दो नहीं करेंगे ऐसा तो नहीं कि सरकार कारवाई करें आप बचाव में आ जाएंगे इसलिए भजयो मैंनो आप और आप के आने वाले पीड़ी को सुरक्सित करने के लिए सरकार ये कदम उठा रही है विकास भी होगा और बिनासकारी तक्तों के साथ सक्ति से रिपटने का कारें भी होगा जीवन भी बचाएंगे जीविका को भी बचाएंगे ये बाड़ की प्रियोजनाओं को एक साथ बोकार्पित करते हैं को ते अतन पानंदे के अन्भूते हो रही है और मैं अभारी हूँ आनिये गजेदर सिंसे गावजी का जिन्होंने अपने गस्ततम कारेकरों में पुरा देश उनको देखना होता है देश के अंदर बाड़ की समस्या देश के अंदर सूखे की समस्या देश के अंदर बेजर की विवस्ता देश के अंदर सुचिता की समस्या देश के अंदर हर उस समस्या जो जब और जन से तुमेवे मिभागों की है तो ये देश के अंदर उस समस्या के समाधान करने के लिए वा नाम है पुनानमंत्री जीने वा नाम दिया है गल्जेत पुसिंजेकावार की का लेकिन अपने विस्पतम समय में से समय निकाल करके विए उत्तर प्रदेश में आए और आज गोरगपुर की इन प्रियोजनाओं के वोकारपन कारिक्रम के स्विम साक्सी बने उनका मार्ग दरसन उनका स्रिवाद यहां की जनता जरादन को प्राप्त हुआ है मैं हिर्दै से उन्हें उत्तर प्रदेश के नागरिकों की और से गोरगपुर और फुर्य उत्तर प्रदेश के नागरिकों की और से हिर्दै से सादवबाद देते हुए आप सब को मैं हिर्दै से अपनी सुपकामना देता हूँ और विश्वास धट करता हूँ कि ये प्रयोजनाएं आपके जीमन में भलीबूत हो आपके जीमन को और आपकी जीविका को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे पाएंगी तो हम सब की मिहनत साथको की विश्वास के साथ आप सब के प्रती आपके परिवाजनों के प्रती आपके वित्रों सुचित्वों के प्रती धिरदे से मैं सुच्प कामनाएं बढ़ते करता हूँ आपको इन्वेशनाओं की भेर सारी बढ़ाई देते वे अपनी बाणी को ब्राम देता हूँ धन्यवाद जय है आपके प्रेटा काये को गोधन और गोष्पून वाड़ी पून आशिर वश्णों के लिए सदयब के तरह ही आज भी हमें आपने आगे बढ़ने के प्रेटा और लोक अल्याण के प्रेटा दी है यू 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 पू जया है गोटनी सकते के से सब्सक्राइब।